हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उपचार नुस्के में हम चैनल उपचार नुस्के में डेली एक लेटिस वीडियो अपलोड करते हैं यदि आप हमसे जूना चाहते हैं तो आज ही हमारे चैनल उपचार नुस्के को सब्सक्राइब करें साथ ही बैल सबसे पहले जानते हैं फरवरी में नम्मी मेने में जन्मी लोगों के बहुत ही अच्छे होते हैं इनके वैवहार में चंचलता का गोड़ देखनी को मिलता है लेकिन जैसे जैसे समय बीचता है ये अपने काम और अपने वैवहार दोनों को लेकर गंबीर होते चले जाते हैं वैसे तो ये शांत रहते हैं लेकिन कब किस बात को लेकर गुस्सा आ जाए किसी को पता नहीं चलत ये लोग अपने हर चीज दुसरों से शेयर नहीं करते, ये अपने बोलने की तरीके से महफिल को जीत लेते हैं। इनकी परसिनालिटी काफे आकश्यक होती है, अपने रिस्तों के प्रती ये बहुत ही इमोशनल होते हैं। दुसरों के लिए इनके दिल में दया का भाव होता है, इस महीने में जन्मे अधिकतर लोग बेहती इंटलिजन्ट और स्मार्ट होता है। इस महीने में जन्मे लोग कैरियर के मामले में डॉक्टर, लेखर, सिक्षक, चितरकार, कम्प्यूटर, विसेशक, अभिनेता या नेता बनते हैं। ये दुसरों के सुखदुख में उनके साथ होते हैं और अपनी ओर से हर संभो मदद करने की कोशिश करते हैं। ये हर उम्रे के लोगों के ग्रूप में शामिल होते हैं, प्यार में बहुती भोले होते हैं, प्यार में ये लोग अपने दिल की बास सबसे तो कहे दिंगे लेकिन जिससे कहना है उससे कभी खुल कर नहीं कहते हैं। अब बात करते हैं साल 2020 में फरवरी में जन्मे लोगों की सिक्षा के बारे में राशिफल 2020 के अनुसार वर्ष की सुरुवात विध्यार्तियों के लिए महनत करने और धहरी रखने वाला हो सकते है चात्रेदी साल के शुरुवाती महीनों में अपने लक्षी पर फोकस करके कड़ी महनत करें तो अच्छे परेडाम जल्दी मिलेंगे इंजिनेरिंग, मेडिकल, मेनेजमेंट जिसे छेत्रों की पढ़ाई करने वाले चात्रों के लिए साल विशेश रूप से उपलब्दी वाला साबित होगा परतीस परदी परिक्षब में भाग लेने वाले विध्यारतियों को आश्यक के अनुरूप रिजल्ट मिलेंगे वे स्टुडेंट्स जो विदेश में जाकर सिक्षा पाना चाहते हैं उनके लिए वर्स के मध्धी का समय अनुकूल रहनी के संभावना है इस वर्स चात्रों के लिए सला है कि सिक्षा में सौटकर अपनानी से बचें और अपनी महनत पर पूरा भरोसा करके आगे बढ़ें जिससे आपको अच्छे परेडामों की प्राप्ती हो कुल मिलाकर परवरी में जन्में लोगों के सिक्षा के चेत्र में यह सल तरक्की वाला साबित हो सकता है आप बात करते हैं साल 2020 में परवरी महिने में जन्में लोगों की नौकरी और विवसाई के बारे में राशीपल 2020 के अनुसार यह वर्स केरियर के मामले में आपके लिए एवरिज रहेगा साल के कुछ शुरुवाती महीने केरियर के लिए उतार चड़ाव से भरे रह सकते है लेकिन बहुत जल्द ही परसितियों में सुधार देखने को मिलेगा साल के मद इस्तर पर आप आद्मी स्वास से भरे रहेंगे वर्क्य प्लेस में आप अपनी कारी कुछ शल्ता से दुसरों को परभावित करेंगे कारी छेतर में तरक्की के अफसर मिल सकते हैं साथ ये आये में भी बृत्धी होगी इस वर्स नौकरी में इस्थानांत्रण का मजबूत योग बन रहा है अपना व्यवसाई कर रहे लोगों के लिए यह वर्स काफी हद तक सुकुन भरा वर्ष रहने के उमीद है आपके व्यवसाई में उत्रोतर व्रद्धी होगी और आप सफलता के नए किर्थिमान बनाएंगे इस वर्स नौकरी अत्वयवसाई के संधर्व में यात्रण पर जाना पड़ सकता है विर्सेज रूप से मार्च से माई के बीच ये यात्राएं आपके कारी के लिए नई उज़ा का संचार करेंगे और साथ ही आपको लाफ परदान करेंगे कुल मिला कर केरियर के मामने में यह साल आपके लिए अच्छा रहेगा अब बात करते हैं साल 2020 में फरवरी महीने में जनमी लोगों के प्रेम और विवाहिक जीवन के बारे में राश्यफल 2020 के अनुसार प्रेम और विवाहिक मामलों में यह साल आपके लिए यादगार रहेगा इस वर्स आपकी लब लाइफ में निखार आएगा और गहराई वड़ेगी आप अपने प्रेम जीवन को एक नई दिशा दे सकते हैं पार्टनर के सांथ कई घुमने पिरने की योजना भी बना सकते हैं और अच्छा समय सांथ भी बिता सकते हैं अगर आप पहले से ही किसी रिलेशन में हैं तो अपने रिस्ती को मजबूत बनाई रखने के लिए अपनी प्रेतम को खुश रखें वेवाहिक जीवन में आप दोनों के पारसपरिक तालमेल के कारण दामपत्य जीवन में खुश्यों की परधानता रहेगी हालनके इस वर्ष कुश समय आपको दामपत्य जीवन को लेकर धैरी का परीचे देना होगा और परिसिती के अनुसार ही चलना होगा कुल मिलाकर प्रेम और ववाहिक मामलों में यह साल आपके लिए शांदार रहने वाला है अब बात करते हैं साल 2020 में परवरी महिने में जन्में लोगों के पारिवारिक जीवन के बारे में राशिपल 2020 के अनुसार यह साल आपके पारिवारिक जीवन के लिए शांदार रहेगा वर्स की शुरुवात काफी शांदार रहेगी और आप परीजनों के सांद मिलकर अपने विचार भी शेयर करेंगे और पारिवारिक जीवन में सुक शांती रहेगी इस वर्स आपको अपने भाई बहनों का पूरा सायोग मिलेगा उनके सांद आपके सम्मद और मजबूत बने इस वर्स आप भी घर में शांती बनाए रखने का प्रयास करें और सब की जरूरतों पर ध्यान दें साल के मध्य भाग में आप घरीलू कारियों में व्यस्त रह सकते हैं इस दोरान घर परिवार में किसी तरह का कोई कारी संपन हो सकता है कुल मिलाकर इस वर्स आपके पारि मामलों में आपके लिए अच्छा रहने के उमीद है इस मर्स आप अपनी महनत से काफी अच्छा धन कमाएंगे लेकिन इसी के सांथ पैसो की बच्चत पर भी ध्यान दें पूरे साल आप फाइनेंसली मजबूत रहे इसके लिए अनावश्य के खर्चों से बचे और आई के मदी भाग में आप अच्छे धनलाब की उमीद कर सकते हैं कोल मिलाकर यह साल आर्थि मामलों में आपको अच्छा लाब देकर जा अब बात करते हैं साल 2020 में फरवरी महिने में जन्मे लोगों के स्वास्त के बारे में वार्षिक रासीपल 2020 गनुसार्ट सेहत के लिहाद से यह वर्ष आपके लिए बढ़िया रहेगा आप आरोग इसे परिपूर्ण रहेंगे इस साल ध्यान रखें कि काम की बीच में अराम के लिए भी समय अवश्य निकाले संबह हो तो सुभा की सेर पर जरूर जाहें और योग वयाम और ध्यान को अपनी नियम्मी दिनचरिया में शामिल करें पूरे वर्ष आप अपनी सेहत पर विश्य ज्यान दिंगे जिनके अच्छे परिड़ाम भी आप अवश्य देखेंगे इस साल आपको स्वैम और परिजयरों के स्वास की प्रती भी सजग रहना चाहिए कुल मिलाकर सेहत की द्रिस्टी से यह वर्ष अच्छा रहेगा दोस्तों अगर आपको इस सभी जानकारिया पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल उप्चार नुसकी को लाइक सब्सक्राइब और शेर करना ना भूले